Hello students, welcome to my YouTube channel. Student, today will discuss about the biology. आज का हमारा टॉपिक जो है स्टूडेंट बायोलॉजी से रिलेटेड रहने वाला है। जितने भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं स्टूडेंट, वहां पर बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान से काफी सारे क्वेश्चंस जो हैं आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट्स ऐसे पढ़ाने वाली हूँ आपको जो आपके जीवों में विविधता से अकॉर्डिंग है, यानी कि लिविंग वर्ल्ड से अकॉर्डिंग जो है ये चैप्टर रहेगा हमारा कंप्लीट, जो आपका एनसीईआरटी से उठाया गया है। मैंने ये एनसीईआरटी की बुक्स में से पॉइंट्स जो है उठाए हैं। ये पूरा चैप्टर रीड नहीं कराऊंगी स्टूडेंट्स, जो मेन मेन से पॉइंट्स हैं इनके उनको मैंने यहाँ रीड लिख रखा है, ये नोट कर लीजिएगा। और यदि आपको इनसे रिलेटेड पीडीएफ चाहिए, इनके नोट्स चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी ईमेल आईडी है, वहां से आप मेरे से नोट्स कमेंट करके नोट्स भी ले सकते हो। तो स्टूडेंट वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले please like and subscribe my channel. Student साथ के साथ बेल आइकन दबाइएगा ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो डालूं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो देखो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं लिविंग वर्ल्ड, ठीक है, जीव विज्ञान, जिसका वर्गीकृत किस, कितने भागों में किया था, फाइव टाइप में, ठीक है, पांच भागों में इसको बांटा गया है। और अगर पूछा जाए कि फादर ऑफ बायोलॉजी कौन है, वर्गीकरण का आधार, तो वो है अरस्तु, ठीक है, यूनानी जो वैज्ञानिक थे ये अरस्तु, ठीक है। इन्होंने जीवों का वर्गीकरण उनके स्थल, जल और वायु में रहने के आधार पर किया था। कुछ जीव ऐसे हैं स्टूडेंट जो स्थल पर रहते हैं, कुछ ऐसे हैं जो वायु में रहते हैं और कुछ ऐसे हैं जो जल पे रहते हैं, जल में रहते हैं। तो इन तीनों के अकॉर्डिंग उन्होंने जो है वर्गीकरण इनका किया था। समुद्री जीव जैसे हैं, आपसे पूछ लिया जाए अगर समुद्री जीव जो है आपके, उनमें आवाज की समानता किस किस में पाई जाती है, तो वो है हमारे व्हेल, ऑक्टोपस, स्टारफिश और शार्क, ठीक है, इनमें आवाज की समानता पाई जाती है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है, मैंने पॉइंट्स बना बना के लिखे हुए स्टूडेंट। नेक्स्ट पॉइंट है, जो कोशिकाएं एक साथ समूह बनाकर किसी जीव का निर्माण करती है तो वो श्रम विभाजन होता है, ठीक है। श्रम विभाजन क्या होता है, जब सभी जो कोशिकाएं जो होती हैं सभी एक समूह बनाकर किसी जीव का निर्माण करती हैं तो वो श्रम विभाजन होता है। और सभी जीवधारियों को उनकी शारीरिक संरचना और कार्य के आधार पर पहचाना जा सकता है। नेक्स्ट है, मूल लक्षण क्या है। शरीर की बनावट के दौरान जो लक्षण पहले दिखाई पड़ते हैं, जैव विकास की अवधारणा सबसे पहले किसने दी थी, चार्ल्स डार्विन ने, ठीक है, 1859 में दी थी। और उन्होंने अपनी पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीशीज में भी इसके बारे में काफी सारा इसका जो है उल्लेख किया है, ठीक है। नेक्स्ट है वर्गीकरण, ठीक है, वर्गीकरण देखो कैसे वर्गीकरण, जो ये अर्नस्ट हेकल थे, इन्होंने 1894 में रॉबर्ट व्हिटेकर के साथ 1959 में और कार्ल वोस के साथ 1977 में जो है इनके किंगडम के बारे में, जो मोनेरा किंगडम थे ना ये, इनके जगत के बारे में सर्च किया था इन सभी ने मिलकर, ठीक है, 1894, 1959, 1977, ठीक है। सबसे पहले अर्नस्ट हेकल ने काम किया था इसके ऊपर, और उसके बाद रॉबर्ट विटकेकर ने किया था, उसके बाद लास्ट में किया था कार्ल वोस ने, ठीक है। तो इन्होंने किंगडम के बारे में बताया था।
तो जो जो आपके विटेकर थे, उन्होंने देखो विटेकर ने सबसे पहले, इन्होंने तो जो वर्क था छोड़ दिया अधूरा, जीवों के बारे में बताया, संजीवों के बारे में बताया, तो जो विटेकर थे उन्होंने इसको पांच वर्ग बना दिए इनके, ठीक है। जो जीवों की विभिन्नता उनको पांच वर्डों में जो है, पांच भागों में, पांच वर्गों में जो है वो डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो वो पांच वर्ग कौन कौन से थे students? Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ठीक है। तो ये जो थे आपके, ध्यान से इनको नोट कर लो, पांच वर्ग कौन कौन से दिए थे? Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ठीक है। इनके अकॉर्डिंग उनको जो है उन्होंने डिवाइड किया था, ठीक है। और उसके बाद तो उसके बाद जो है स्टूडेंट वर्गीकरण यहाँ पर जो दिया आपका कार्ल वोस ने, ठीक है। कार्ल वोस ने 1977 में इन्होंने बताया मोनेजा, मोनेरा जगत को क्या कहा इन्होंने, आर्कीबैक्ट, ठीक है, आर्कीबैक्टीरिया, ठीक है। आर्कीबैक्टीरिया जो है मोनेरा जगत को, और यू के, you bacteria का भी नाम दिया, आर्कीबैक्टीरिया और you bacteria, इन दोनों का जो है उन्होंने नाम दिया। अगर आपसे पूछ ले विटेकर ने क्या दिया था, तो उन्होंने पांच वर्ग दिए थे। पांच वर्ग कौन कौन से दिए थे? Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ठीक है। और यदि पूछ ले कार्ल वोस ने कब दिया, 1977 में दिया था स्टूडेंट, 1977 में। और क्या बताया इन्होंने कि मोनेरा जगत को इन्होंने दो भागों में बांटा, आर्की बैक्टीरिया में और you bacteria में, इनका नाम दिया था, ठीक है। और जगत किंगडम, इन्होंने देखो इस तरह से जो है सब डिवीजन बनाए थे। सबसे पहले जगत यानी कि किंगडम, फिर बताया फाइलम, जंतु। ये सीरीज पूछी जाती है स्टूडेंट, जो क्वेश्चन में अभी पूछ रखा था, ग्राम सचिव में भी पूछा हुआ था कि सबसे पहले कौन आता है, फैमिली आती है, जाति आती है, फ्लोएम आते हैं या जगत आता है, ठीक है। चार ऑप्शन दे दिए। तो सबसे पहले क्या आता है, जगत यानी किंगडम, फिर आता है आपका फाइलम जंतु, उसके बाद आता है डिवीजन यानी कि पादप, फिर आते हैं वर्ग यानी कि क्लास, और फिर आते हैं गुण यानी कि ऑर्डर्स, ठीक है। और फिर आते हैं कुल यानी कि फैमिली, फिर आती है जाति यानी कि स्पीशीज। यहाँ मैंने इंग्लिश में और हिंदी में दोनों लिखे हैं, इसको जरूर रीड करके जाइएगा स्टूडेंट्स। यहाँ पर पूछा जाता है कि कौन सा जो है वो नंबर वन पर आता है। नेक्स्ट आते हैं स्टूडेंट हमारे मोनेरा, ठीक है। मोनेरा में देखो क्या है आपका, प्रोकैरियोटिक्स जो है असंगठित केंद्रक व कोशिकांग, एक कोशीय संजीव, जो एक कोशीय शरीर होते हैं इनके, ये स्वयं पोषी होते हैं और विषम पोषी भी होते हैं, दोनों प्रकार के जो ये आ जाते हैं इनके अंदर। सबसे पहले प्रोकैरियोटिक, जो मोनेरा के अंदर प्रोकैरियोटिक्स आते हैं वो असंगठित केंद्रक के होते हैं, इनका केंद्रक संगठित नहीं होता, और इनके कोशिकांग जो होते हैं और एक जो इनकी एक कोशिकीय शरीर की रचनाएं होती हैं, और ये स्वयं पोषी भी हो सकते हैं और विषम पोषी भी, यानी कि दोनों प्रकार जो है इनके अंदर हो सकते हैं, ठीक है। और एनाबिना जो है इसका एग्जाम्पल्स देते हैं, देखो जीवाणु, नील हरित शैवाल, ठीक है, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, बैक्टीरिया, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे स्टूडेंट्स प्रोटिस्टा।
ठीक है, तो प्रोटिस्टा के बारे में पढ़ेंगे। प्रोटिस्टा भी जो है एक कोशिक है ये, ठीक है। प्रोटिस्टा भी कैसे हैं आपके, एक कोशिक है, यूक्रियोटिक्स हैं ये भी, ठीक है। और गमन के लिए इनको सीलिया, फ्लेजिला, इस तरह की संरचनाएं जो होती हैं पाई जाती हैं। स्वयंपोषी और विषमपोषी दोनों ही हो सकते हैं, ये दोनों टाइप के जो है ये स्टूडेंट्स हो सकते हैं। उदाहरण के लिए एक कोश के लिए जैसे हो गया शैवाल हो गया, डायटम हो गया, प्रोटोजोआ। अब यहाँ पर आपसे पूछ लिया जाता है प्रोटो जो आपका प्रोटिस्टा है उसके अंदर जो आपके हैं एक कोशिकीय जीव बताओ कौन सा, इनमें से चार आपको ऑप्शन दे देंगे, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेंगे चार, उनमें से आपने बताना है कि कौन सा है। तो देखो शैवाल है आपका, डायटम है, प्रोटोजोआ है, ये सारे एक कोशीय प्रोटिस्टा हैं, ठीक है। और देखो आपका पैरामीशियम, अमीबा, प्रोटोजोआ, ये भी इनके उदाहरण हैं, ठीक है। तो काफी बार इनके एग्जाम्पल्स जो है वो पूछे जाते हैं हमारे से। नेक्स्ट आता है स्टूडेंट हमारा फंजाई, ठीक है, जिसको फंगी बोलते हैं, फंजाई, ठीक है। तो फंजाई आता है इसमें। इसमें देखो स्टूडेंट विषमपोषी जो है यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है, विषमपोषी यूकैरियोटिक होते हैं इसके अंदर, ठीक है। कैसे होते हैं ये, विषमपोषी यूकैरियोटिक होते हैं। सड़े गड़े कार्बनिक पदार्थों से भोजन बनाते हैं ये, मृतजीवी होते हैं। इनमें से कई तो ऐसे होते हैं जो काफी सारे मतलब इनकी जो जीवन की विशेष जो आवश्यकता है वो बहुकोशिक क्षमता में प्राप्त होते हैं। और फंजाई और कवक जो है ये काइटिन नामक शर्करा की बनी कोशिकाओं की भित्ति में पाए जाते हैं। काफी इंपॉर्टेंट लाइन है ये स्टूडेंट्स, ध्यान से नोट कर लेना इसको। और उसके बाद है कोशिका भित्ति पाई जाती है, जैसे एग्जाम्पल के लिए यीस्ट हो गया, मशरूम हो गया, एग्रिस्क हो गया, या फिर आपका क्या हो गया, बॉन्सलिन हो गया, ठीक है, ये सारे इसके एग्जाम्पल हैं। आगे है कवक। कवक की कुछ प्रजातियां नील हरित शैवाल साइनोबैक्टीरिया के साथ स्थायी अंतर्संबंध बनाती हैं, जिसे हम सहजीविका भी कहते हैं। और ऐसे जो सहजीविक होते हैं उनको क्या बोल सकते हैं हम, इनको हम लाइकेन बोल सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। क्या बोल सकते हैं, लाइकेन बोल सकते हैं, ठीक है। अब लाइकन से रिलेटेड काफी बार जो है क्वेश्चन स्टूडेंट पूछा जाता है, ठीक है। तो लाइकन होते क्या है, एक्चुअली में जो लाइकन होते हैं पेड़ों की छाल पर रंगीन धब्बों के रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना इसका। और एक हमेशा ना ये पूछ लिया था संवहन ऊतक क्या काम करते हैं, तो ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक जल और भोजन को पहुंचाने का काम करते हैं, ठीक है। फ्लोएम से याद कर लेना, फ्लोएम जो होते हैं वो फूड पहुंचाते हैं, फ से स्टार्ट है फ्लोएम, तो उससे वो फूड पहुंचाते हैं, ठीक है। और जो जाइलम है, जाइलम तो वो जल पहुंचाते हैं, ठीक है, पौधे के भागों में। नेक्स्ट आते हैं स्टूडेंट प्लांटी। बहुकोशिकीय हैं, यूकैरियोटिक जीव हैं, स्वयं पोषी हैं और प्रकाश संश्लेषण के लिए जो है क्लोरोफिल का प्रयोग करते हैं, पौधे वर्ग में आते हैं। पौधे के प्रथम स्तर का वर्गीकरण भी इन्हीं से होता है।
नेक्स्ट आते हैं हमारे एनीमिया, ठीक है, आपके एनिमेल सॉरी एनिमेलिया आते हैं, ठीक है। एनिमेलिया जो होते हैं ये बहुकोशिकीय हैं, यूकैरियोटिक सेल होते हैं इनके अंदर, कोशिका भित्ति होती ही नहीं इनके अंदर, और विषमपोषी जीव होते हैं। नेक्स्ट आते हैं स्टूडेंट हमारे थैलोफाइटा, जिनकी शारीरिक रचना में काफी सारा विभेदीकरण जो है नहीं देखा जाता, नहीं होता उनके अंदर। जो शैवाल होते हैं ये और जल में पाए जाते हैं, यूलोथ्रिक्स होते हैं ये, स्पायरोगायरा होते हैं, कारा, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। और अगर हम और एग्जाम्पल्स की बात करते हैं तो ये क्लेडोफेरा, अल्वा आदि ये सारे इनके एग्जाम्पल हैं। इनके बीज कैसे होते हैं स्टूडेंट? न्यूड होते हैं, ठीक है, और जननांग कैसे होते हैं इनके? अप्रत्यक्ष होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हमारे ब्रायोफाइटा, ठीक है। ब्रायोफाइटा वर्ग में देखो क्या है, पादप वर्ग होते हैं, उभयचर होते हैं, तने और पादप जैसी संरचना में विभाजित होते हैं। पादप शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल और दूसरी चीजों का संवहन नहीं करते, ठीक है। और एग्जाम्पल क्या है इसका, मांस जैसे कि फ्यूनेरिया हो गया, मार्केशिया हो गया, नगन बीज होते हैं इनके, और जननांग कैसे होते हैं इनके भी अप्रत्यक्ष होते हैं। संवहन ऊतक क्या होते हैं स्टूडेंट? ये आपके होते हैं छाया और नमी वाले स्थान पर उगते हैं, प्राय आर्द्रता की आवश्यकता होती है इन्हें। प्रथम स्थलीय पौधे, सूक्ष्म आकार, सबसे बड़ा पौधा जो होता है इसके अंदर डायनोसिया होता है। और संवहन ऊतक अभी मैंने आपको बताया भी था, ये क्या काम करते हैं, ये पौधे के एक भाग से दूसरे भाग तक भोजन और जल को पहुंचाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हमारे टेरिडोफाइटा के वर्ग में, ठीक है। ये सारे वर्ग पढ़ रहे हैं हम स्टूडेंट्स, ठीक है। नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी का चैप्टर है ये। नेक्स्ट आते हैं स्टूडेंट हमारे टेरिडोफाइटा। इनका शरीर जड़, तना व पत्तों में विभाजित होता है, संवहन ऊतक इनमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। मार्सिलिया, फर्न, हर्सटेल यानी कि न्यूड जो इनके बीज होते हैं, न्यूड जो इनके सीड्स होते हैं, जननांग भी इनके अप्रत्यक्ष होते हैं और ये बीज उत्पन्न नहीं करते, सो इन्हें क्या कह सकते हैं हम, क्रिप्टोगेम्स भी कह सकते हैं। क्रिप्टोगेम्स किसे कहते हैं, तो आप यहाँ से एग्जाम्पल जो आंसर तो दे सकते हो, जो बीज उत्पन्न नहीं करते ये क्या होते हैं, क्रिप्टोगेम्स होते हैं। नेक्स्ट है जिम्नोस्पर्म। काफी बार जो आपके पेपर में है पूछे जाते हैं जिम्नोस्पर्म क्या होते हैं, तो जिम्नोस्पर्म ऐसे वो होते हैं जिनके जो बीज होते हैं, सीड होते हैं, वो न्यूड होते हैं, बहुवर्षीय सदाबहार और काष्ठीय पौधे ये होते हैं। एग्जाम्पल के लिए पाइनस का हो गया, साइकस हो गया, एकल निषेचन भ्रूण कोश निषेचन से पहले होता है। इसके एग्जाम्पल जरूर लर्न करके जाना स्टूडेंट। एंजियोस्पर्म जिनके बीज ढके होते हैं, ठीक है, जिनके न्यूड होते हैं बीज, वो क्या है आपके, वो है आपके जिम्नोस्पर्म। जो ढके होते हैं वो एंजियोस्पर्म। अंडाशय के अंदर बीज और फिर कूल सॉरी फिर उसके बाद क्या बनते हैं इनके, पहले तो इनके बीज बनते हैं, ठीक है, और लास्ट में इनको फ्लावर्स बनते हैं, ठीक है, और फिर भोजन का ये जो है ये खुद ही बीज पत्रों या भ्रूण कोश में एक बीजपत्री द्वारा बनाते हैं, या फिर कई बार द्विबीजपत्री द्वारा भी बनाते हैं। निषेचन कैसा होता है इनका, दोहरा निषेचन होता है। भ्रूण कोश निषेचन के बाद जो है पहले इसका दोहरा निषेचन होता है, फिर भ्रूण कोश निषेचन के बाद होता है, ठीक है। इसके अंदर एकल निषेचन था, इसके अंदर कैसा होता है, दोहरा निषेचन, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए गेहूं और मक्का हो गया।
नेक्स्ट आते हैं पोरीफेरा जगत के अंदर छिद्र युक्त शरीर होता है इनका, कठोर आवरण से ढका हुआ शरीर होता है, अचर होते हैं, किसी आधार से चिपके रहते हैं और ये स्थिर हैं और समूह में पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपके सेलिटेंट्रा, ये इनके अंदर देह गुहा जो उपस्थित होती है, शरीर दो परतों से यानी कि आंतरिक और बाहरी दो परतों से बना हुआ आता है और ये मिलजुल कर समूह में एकांकी में रहते हैं। ये और जो इनके कोरल होते हैं, समूह होते हैं, हाइड्रा जो है एकांकी में रहते हैं, ठीक है। लास्ट स्टूडेंट हम पढ़ते हैं इसके बारे में। एक कोशिक जो प्राणी है आपके, प्राणी के प्रकार प्रकार जो है दो टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। एक तो होते हैं आपके एक कोशिक और दूसरे क्या होते हैं बहुकोशिक, ठीक है। तो एक कोशिक प्राणी कौन से होते हैं? वे जीव जो एक कोशिका से बनते हैं, ठीक है, और एक जो है इनका सांझा सा समूह बनाते हैं, एक संघ बनाते हैं जिसको प्रोटोजोआ संघ कहते हैं, ठीक है, प्रोटोजोआ संघ कहते हैं इनको, ठीक है। और इसमें गोल्ड फर्स्ट में इनका अध्ययन किया था सबसे पहले, एग्जाम्पल के लिए अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, ट्रिप्नोसियम या फिर गैबियंस या फिर एसेटनब्लूरिया, ये सारे जो है इसके एग्जाम्पल हैं। इनके अंदर एनिलिडा से शरीर और द्विपार्श्व होता है, त्रिकोरक भी हो सकता है, खंड मुक्त होता है और देह गुहा जो होती है इनके अंदर प्रेजेंट रहती है, ठीक है। और इसमें काफी कम जीव होते हैं, नेत्र नहीं होते, सीधे आहार नली होती है और ये एक लिंगी या द्विलिंगी, ठीक है, कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। बाहरी कंकाल इनका होता ही नहीं। तो ये तो थे एक कोशिकीय प्राणी। अब पढ़ते हैं बहुकोशिकीय प्राणी। तो इनके अंदर मल्टीपल सेल होते हैं, मल्टीपल सेल से मिलकर बने होते हैं, नौ संघ इनके होते हैं। देखो कौन कौन से होते हैं, पोरीफेरा, सेलिटेंट्रा, एनिलिडा और ऑर्थोपोडा और मोलस्का, ये कार्नेटा, ये सारे इसके अंदर। जो ऑर्थोपोडा है ये द्विपार्श्व होता है, सममिति होती है और शरीर खंड युक्त देह गुहा रूप से भरा होता है। अधिक जीव संयुक्त नेत्र, कुंडलित आहार, सिर्फ एक लिंगी होते हैं और बाहरी कंकाल जो होता है इनका कैसा बना होता है, काइटिन का बना होता है, यानी कि इनके अंदर बाहरी भाग होता है। तो स्टूडेंट आज का ये टॉपिक हमारा था, ठीक है, लिविंग वर्ल्ड से रिलेटेड, ठीक है, जो किंगडम जगत से रिलेटेड जो क्वेश्चन था स्टूडेंट। और स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस, ठीक है, इससे इसी चैप्टर के जो है क्वेश्चंस जो है मैं अगली वीडियो में करवाने वाली हूँ, ठीक है। यहाँ हमने मेन मेन से पॉइंट्स पढ़े हैं और उसके बाद हम इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन आपके बार बार पूछे गए हैं वो भी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे स्टूडेंट। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.